स्वागत है आपका V-ARTH यूट्यूब चैनल पे। मैं विवेक कुमार झा। कल हमारी Finance Minister Shrimati Nirmala Sitharaman ji ने Atmanirbhar Bharat 3.0 के तहत पैकेज की घोषणा की थी। इसकी कुल राशि दो लाख पैंसठ हज़ार करोड़ रुपया है। कल किए गए प्रेस कॉन्फ्रेंस में 12 अनाउंसमेंट किए गए थे। चलिए जानते हैं एक एक करके उनके बारे में। पहली अनाउंसमेंट थी Atmanirbhar Bharat Rozgar योजना। इसका ऑब्जेक्टिव है नए रोजगार को बढ़ावा देना। जिन लोगों ने अपनी नौकरियां 1 मार्च 2020 से लेकर 30 सितंबर 2020 के बीच खो दी थी, उनको इससे फ़ायदा होगा। यह scheme 1 अक्टूबर 2020 से लागू हुई है। इसके तहत कोई भी नया कर्मचारी ईपीएफओ रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशन में 15,000 से कम पर नौकरी शुरू करता है या फिर किसी की कोरोना काल में नौकरी गई है और उस वक्त वो 15,000 से कम सैलरी पर था, तो उसके ईपीएफ का खर्चा केंद्र सरकार उठाएगी, जो कि 24% होता है, 12% एम्प्लॉयर का और 12% एम्प्लॉय का। इसके लिए सरकार 2 साल की सब्सिडी देगी। सेकेंड अनाउंसमेंट थी emergency credit line guarantee scheme. इसको बढ़ा के 31 मार्च 2021 तक कर दिया गया है। नई scheme के तहत अब एक साल का मोरेटोरियम और पाँच साल का रीपेमेंट का टाइम दिया जाएगा। तीसरी अनाउंसमेंट थी प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव scheme. इसको पहले तीन सेक्टर्स के लिए लागू किया गया था, लेकिन अब इसे 10 और सेक्टर्स के लिए लागू कर दिया जाएगा। इससे मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री को एक लाख इकतालीस हज़ार करोड़ का फ़ायदा होगा। अगली सूचना थी प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत 135 नए प्रोजेक्ट्स शुरू हुए हैं, जिसको स्वहिम योजना के अंदर रखा गया है। इसका बजट है 13,200 करोड़ रुपए। पांचवी अनाउंसमेंट थी कि सरकार अब कंस्ट्रक्शन और इंफ्रास्ट्रक्चर वाले कॉन्ट्रैक्टर्स को राहत देगी और शुरू में ही जो पैसा जमा करने पड़ते थे उसे हटा दिया गया है, लेकिन यह योजना सिर्फ दिसंबर 31, 2021 तक ही लागू है। सिक्स्थ अनाउंसमेंट थी कि इनकम टैक्स में राहत की उम्मीद कर सकते हैं और home buyers और होम डेवलपर्स को फ़ायदा होगा। सेवन्थ अनाउंसमेंट थी कि national infrastructure and investment fund में 6000 करोड़ की इक्विटी डाली जा रही है और इसके और इसकी कुल लागत है एक लाख दस हज़ार करोड़ रुपए। बाकी के पैसे सरकार इंतजाम करेगी प्राइवेट इन्वेस्टर्स के थ्रू।
एट्थ अनाउंसमेंट थी कि पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए का इस्तेमाल फर्टिलाइजर्स में किया जाएगा और किसानों को सब्सिडी दी जाएगी। अभी हाल ही में नए फार्म बिल्स को लेकर काफ़ी किसान सड़कों पर उतरे थे। हमने एक वीडियो बनाई है जिसमें हमने बताया है कि किसान क्यों विरोध कर रहे थे। इस योजना से 14 करोड़ किसानों को फ़ायदा होने वाला है। नाइन्थ अनाउंसमेंट थी कि ग्रामीण नौकरी को बढ़ावा देना, इसके लिए दस हज़ार करोड़ रुपए अलग से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण रोजगार योजना में इस साल डाले गए हैं। टेंथ अनाउंसमेंट थी कि एक्सपोर्ट को बूस्ट करने के लिए इसके लिए तीन हज़ार करोड़ रुपया एक्सिम बैंक को दिए जाएंगे। एक्सिम का फुल फॉर्म होता है export and import bank of India. Eleventh announcement थी कि कैपिटल एंड इंडस्ट्रियल stimulus दस हज़ार दो सौ करोड़ रुपए और इनको देसी इंडस्ट्री में ही ख़त्म करना है, जैसे कि डिफेंस के सामान, इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट और फ्री एनर्जी। बारहवीं अनाउंसमेंट थी कि 900 करोड़ रुपए कोविड 19 की वैक्सीन बनाने के लिए रिसर्च एंड डेवलपमेंट में दिए जाएंगे। ये रकम सीधा बायोटेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट को ट्रांसफ़र होगी और उसका प्रयोग केवल रिसर्च एंड डेवलपमेंट में ही किया जाएगा। तो ये सब अनाउंसमेंट थी जो हमारी Finance Minister श्रीमती Nirmala Sitharaman जी ने करे थे। अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। हम आगे भी करंट अफेयर्स के वीडियोस के साथ आते रहेंगे। तब तक के लिए देखते रहे V-ARTH यूट्यूब चैनल। धन्यवाद।